मेरे बहनों मेरे भाईयों भांजे भांजे आप सबको दौनों हाँ जोड़के नमस्कार आप सबको प्रणाम तब से पहले तो मामा माफी चाहता है आने में मैंने बहुत देर कर दी गुस्टा तो नहीं हो अरे भुपाल में एयर सो था आज एयर फोर्स का एयर सो और बेटा बेटियों उसको देखने इतनी बड़ी भीड उमड़ गई लाखों लोगों की कि मामा को यहां आने का एयर पोर्ट तक रास्तव जिला इसलिए आते आते बहुत देर रही देर से आया हूं लेकिन दुरुस्त आया हूं आज सबसे पहले मैं भाई ऑम्रिकास शकलेंचा जी को तरदे से बदाई देना चाहता हूं आपका अभिननन करना चाहता हूं Artificial Intelligence, भासाओं की सिक्षा, आंगनवारी हमारी हाई टेक हो गई, लोगों का पूरा चेक अप, ताकि अनावसु गूप से बीमार ना पड़े और मृत्यू ना हो, ऐसे अनेकों अभिनब काम ओम प्रकास जी ने किये, एक बार ताली बजा के उनका स्वागत की जिए, भासाओं की सिक्षा के लिए भी आपने जो प्रयास किये हैं, मैं उनका अभिनंदन करता हूँ, आपको बधाई देता हूँ, और मेरे किसान भाईयो, बायो टेकलोजी पार्क आज यहां, उसका हमने भूमी पूजन किया है, यह बायो टेकलोजी पार्क लगबक 40 हेक्टर म बनेगा, तीन चरणों में इसका अंधर्मान पूर्ण होगा, आठ से अधिक प्रयोक साला होगी, इंक्युवेशन सेंटर होगे, यह ब तकनीकों के व्यवसाही करण में बायो टेक महत्पूर्ण भूम का निभाएगा, और सोध करने वालों को, विध्यार्तियों को, और उ सर खुलेंगे, और इसलिए, अलो, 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 अब मुझे मेरे बच्चों के पास जाना है, आजाओं, मेरे बेटा बेटियो, आया तुम बैठे रहे ना साप, ये चंद्रयान वाले मेरे बच्चे बैठे, तुमारा भी अभिनंदन, प्रधान मंत्री जी का भी अभिनंदन, चंद्रयान कैसे चंद्रमा पर उतर रहा है, मेरे बेटा बेटियो, मेरी बात जड़ा ध्यान से सुनो, AI की पढ़ाई कौन कौन ने किये जरा हाथ उठाओ, अब हाथ नीचे करो, अंग्रेजी कौन कौन को आती जरा हाथ उठाओ, अब हाथ नीचे करो, लेप्टाप कौन कौन को मिलाए जरा हाथ उठाओ, अज़ा लेपटाप लेने का एक और तरीका तुम्हें बताता हूँ मामा ने तै किया है कि बारवी में जो बच्चे 75% या उससे जादा नमबर लाएंगे मामा क्या दिलवाएगा उनको अरे जोर से बताओ लेपटाप दिलवाऊंगा और अगली बार सोच रहा हूँ कि 75% से भी थोड़ा परसेंट नीचे ले आऊँ लाना चाहिए कि नहीं मेरे बेटा बेटियो हर बच्चे में पृतिवा है योगता है छमता है केवल आपको साधन अगर उपलब्द करा दे तो मेरे ये बच्चे चमतकार कर सकते हैं नया इतिहास रच सकते हैं स्वामी विवेक अनंद कहते थे स्वामी विवेक अनंद कहते थे तुम केवल साड़े तीन हाथ के हाड मास के पुतले नहीं हो तुम अमरित के पुत्र हो इस्वर के अंसो अनंद सक्टियों के भंडार हो और दुनिया में कोई काम ऐसा नहीं कि तुम ना कर सको हमारे बच्चे बड़े से काम कर सकते हैं ये लेब टाप चलाने वाले मेरे अच्चे मैं इन बच्चों का भी नदन करता हूं मेरे बेटे बेटियो हमारी कौसिस है कि सरकारी स्कूलों के बच्चों को भी पढ़ाई में कोई दिक्कत ना आए और इसलिए हमने तैजिया बाट भी पास करके छट भी अगर दूसरे गवंब बच्चे जाते हैं तो मामा साड़े चार हजार रुप्या स्टाइकल के खाते में डालते हैं आठ भी पास करके नौवी में जाते हैं तो भी साड़े चार जार रुप्या और बारवी में अगर अपने स्कूल में सबसे जाद नमबर लाए कोई बेटा या बेटी तो मामा क्या दिलवाते हैं अरे जोर से बताओ अभी तो एक एक बेटा और बेटी को इसकूटी दिया था अगले साल से तीन तीन बेटा और बेटियों को इसकूटी दी जाएगी अच्छा ये मैं क्यों कर रहा हूँ जैसे जब मम्मी को कोई बात बच्चों से मनवानी होती है तो मम्मी कहती है तो मम्मी कहती है कि बेटा बात मानले मैं चाकलेट दूंगी टाफी दूंगी मैं भी तुम्हें धंग से लइचा रहा हूँ कि बेटा बेटी अच्छी पढ़ाई करो मामा लेपटाप देगा मामा स्कूटी देगा ये मैं इसलिए कर रहा हूँ कि बच्चों में स्वस्थ प्रतीस परदा हो और वो कहें कि मामा से लेपटाप लेना मैं तो खूब पढ़ाई करूगी मैं खूब पढ़ाई करूँगा बोलो खूब पढ़ाई करोगे कौन कौन लेपटाप लोगे ज़राहत उठाओ बारभी में और इतने लेपटाप बाट पढ़ेंगे तो लेपटाप बाट बाट ते हाथ तक जाएंगे लेकिन कितने बाटने पड़े तुम अच्छे नमबर लाओ मामा लेपटाप दिलबाइंगे और इस कूटी कौन कौन लेगा इस कूटी भी तब लेवे हैं तो चलो इसकूटी भी दिलबाइंगे लेकिन एक बात और सुनो ओपी सकलेचा जी ने भासाओं की सिख्छा भी दिलबाई है एई आई की सिख्छा भी दिलबाई है लेपटाप भी उपलब्द करवाए हैं और उनने अभी बताया कि मेडिकल कॉलेज में एडमीसन हमारे गरीब बच्चों के भी हो रहे हैं सुनना मेरे बेटा बेटियो ध्यान से सुनना अगर तुम्हारी मेहनत से तुम्हारा एडमीसन मेडिकल कॉलेज में होगा इंजरिंग कॉलेज में होगा आई आई टी में होगा प्रतिश्टित ला कॉलेज में होगा और किसी उच्च सिक्षन संस्थान में होगा तो मम्मी पापा भी सुन लेना फीस बहुत जादा होती है प्राइवेट मेडिकल कालेज की फीस है बारा तेरा लाख रुपया हर साल पांस साल तक बारा तेरा लाख रुपया देना बताओ किसान के बेटा-बेटी दे सकते हैं क्या गरीब के बेटा-बेटी दे सकते हैं क्या तो क्या क करना चाहिए मेरे बेटा बेटियों मैं तुम्हें बचन देता हूं कि तुम्हारी फीज तुम्हारे पापा नहीं भरवाएंगे कौन भरवाएगा कौन भरवाएगा यह मेरा बचन है तुमें तुम पढ़ते जाओ रहे चिंता काई की करते हो मामा भीज भरवाने का इंतिजाम करेगा तुमारे रास्ते में कोई बाद आने रहने देगा गरीब और किसान के बेटा बेटी पढ़ते रहें आगे बढ़ते रहें इसमें हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे और मेरे बेटा बेटी हो बाई और बेन हो अब हम स्कूल अलग ढंके बना रहे हैं सी एम राइज स्कूल एक-एक स्कूल की बिल्डिंग 40-40 करोड तक मैं बना रहे हैं मा लैब होगी मा लाइब्रेरी होगी मा स्मार्ट क्लास होगी मा प्ले ग्राउंड होगे बाहर दिल्ली मुंबई से बैठके भी कोई तुम्हें पढ़ा सकेगा तुम्हारे इस्मार्ट क्लास रूम में सी एम राइज स्कूल और कबल एक जगे के बच्चे नहीं आएंगे सरवानी अमाराज है है तो यहीं के बच्चे आएं बस लेने गाउं में जाएगी बच्चों को बिठाएगी इस्कूल लाएगी और साम को फिर गाउं में छोड़ने जाएगी यह इस्कूल इसलिए कि गरीब बेटा-बेटी भी प्राइबेट से अच्छे इस्कूलों में पढ़ सके तो बोलो सब अच्छे से पढ़ाई करोगे, थोड़ी मस्ती भी कर सकते हो, खेल भी सकते हो, खेलना भी चाहिए, और मम्मी पापा हों से कह रहा हूं कि भाईया, बच्चों को ज़्यादा ढाटा माटा मत करो यार, भांजे भांजी हमारे, थोड़ा प्यार से नहीं तो, सभे करती जनता पार्ट की सरकार की है, सकलेचा जी जैसे हमारे, सुधीर जी जैसे सांसत करेंगे, और मामा तो तुम्हारे लिए ही है, अगर तुम ढंग से पढ़ गए, तो मेरा मुक मंत्री बनके बनना सार्थक हो, बच्चों की जिंद्गी बदलने का भियान, और मेरे किसान भाईयो, इस बायो टेकलोजी पार्क से है, यहां की पूरी अर्थि जवस्ता बदलेगी, आपको आदमिक टेकलोजी मिलेगी, अलग अलग तरह के प्रियोग होंगे, और हमारे उद्ग पती भाईया हैं और बहन, वह यहां नए नए उद्धोग लगाएंगे, जिससे नए रोजगार के अफसर पैता होंगे, यह टेकलोजी पार्क इस इलाके की हालत बदल के रख देगा, अब या, आंगन बाड़ी तो हाई टेक हो गई है, नीमच की हमारी मंडी, सबसे बड़ी मंडी है, इसको भी किसान भाईयो हाई टेक मंडी के रूप में बदला जाएगा, आप चिंदा मत करते हैं, जावद की, जावद की, सकलेचा जी गवरा गए किनल लगी है, तो जावद वाली मंडी पड़ती है, ठीक है जावद की, अब नीमच बालों को भी निरास नहीं करेंगे, भावी कुछ ना कुछ करेंगे, बाई चिंदा मत करो, और एक बात और, ब पानी चाहिए की नहीं, तो मेरे किसान भाईयों, जावद नीमच माइक्रो इरिगेशन योजना हम मंजूर करने बाले हैं, ताकि आपके खेतों में पानी पहुँचा सकें, और मुझे पक्का विश्वास है, कि मंडी पानी अगर आएगा, तो किसान महनत से, इस लाके की त पस्वीर भी बदलेंगे, और अपनी तकदीर भी बदल के रख देंगे, अपनी तकदीर भी बदल के रख देंगे, और मेरी बहनों, लाडली बहनाओ, अब दस्तारीक आने वाली है, इस बार हो सकता है कि पहले ही पैसा डालने पड़े मुझे, केवल पैसा नहीं दिया, मै मлекं दिया है मेरी बेहनों तुम्हें मान दिया है ताकि मेरी बहनों को छोटी मोटी पैसे की जगरत परिशा ना कर पाए और एक बात और तुना अब जावद नीमत के हराओं में हैं पानी की से बैंट पं सबने बोड़ थे हैंक पं हेंड पंप से पानी भरना बंद करेंगे पाइप लाइन बिछा के मौटर लगा के गांधी सागर का पानी टंकी में डालेंगे साब करेंगे और तुम्हारे घर में टोटी वाला नल लगा के पानी देंगे तोटी खोलोगे तो जर जर पानी आएगा बरतन भर जाएंगे और मेरी बेटियों को हेंड बंप नहीं चलाना पड़ेगा आपके जिन्ग जे बदलना भारती जन्ता पाइटी की सरकार का लक्ष है मोदी जी के नित्रत्व में बैबबसाली गौरबसाली संपन संब्रिद भारत बनाए हमारा देश आगे बढ़ राए और मद्द प्रदेश की भी हमने तस्वीर और तकदीर बदल दी है बैनों भाईों दिख्वजे सीन का राज देखा होगा ना सडके थी ना बिजली थी ना पानी थी आप बताओ हमने विकास किया है कि नहीं किया उन्हें कुछ किया ही नहीं था लेकिन आज बच्चे बैटें तो मैं कोई को गाली बाली नहीं दूँगा आज तो मैं ये कहूंगा कि जो सरकार काम करे उसको बापस लाना चाहिए की नहीं अरे लाना चाहिए की नहीं तो बोलो मामा का साथ दोगे मोदी जी का साथ दोगे सकलेटा जी का साथ दोगे सुदीर जी का साथ दोगे तो मेरी तरफ से बहुत बहुत आसीरवाद आओ मेरे साथ अच्छी पढ़ाई के लिए कि हम मामा तुम्हें विश्वाज दिलाते हैं कि अच्छी पढ़ाई करेंगे कोई कसर नहीं छोड़ेंगे तुम अच्छी पढ़ाई करना मैं पैसा भिजवाऊंगा अपना समझोता हो जाए अरे हो मंजूर तो बोलो हाँ तो टाओ दोनों हाथ और बांदो दोनों मुट्टी और भारत माता की जय बोलके तुम अच्छी पढ़ाई का संकल्प लो और मामा तुम्हारी पढ़ाई में बाधा नहीं आने देगा ये संकल्प लेगा जो भी विवस्ता करना